Hi friends, Seema's best kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे क्रिस्पी क्रंची चिकन बर्गर। जैसे हम बाहर से मंगवाते हैं बर्गर, वैसा ही सेम टेस्ट बनाने का भी बहुत आसान तरीका है। बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा। तो ऐसा गर्मा गर्म क्रिस्पी क्रंची बर्गर आपको बनाने के लिए मेरी रेसिपी देखनी पड़ेगी। तो चलिए क्रिस्पी चिकन बर्गर बनाना शुरू करते हैं। चिकन बर्गर बनाने के लिए यहाँ मैंने 200 ग्राम चिकन खीमा लिया है। तो चिकन बर्गर बनाने के लिए चिकन खीमा लेना है। तो चिकन खीमे में दो प्याज बारीक कटे हुए डालेंगे। यहाँ मैंने एक कटोरी ब्रेड क्रम्स लिए हैं। ब्रेड क्रम्स डालेंगे। बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है ब्रेड क्रम्स डालने से। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। फिर डालेंगे मेयोनीज। मेयोनीज डालने से तो बर्गर बहुत ही अच्छा लगता है। तो फिर डालेंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। फिर डालेंगे एक या दो चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आप अपने स्वादानुसार कम ज़्यादा लाल मिर्ची पाउडर डाल सकते हो। आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो आप कम ज़्यादा डाल सकते हो। फिर डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला। नमक डालेंगे स्वादानुसार। आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्च, कुटी हुई काली मिर्च। सब मसाले डालने के बाद हाथों से इसे मिक्स करना है चिकन को। चिकन का बैटर ज़्यादा पतला हो जाए तब आप ब्रेड क्रम्स थोड़ा सा ऊपर से डालिए। यहाँ चिकन की बाइंडिंग बहुत ही अच्छी आई है। ऊपर से ब्रेड क्रम्स डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। परफेक्ट प्रमाण हो गया है। तो यहाँ चिकन का बैटर रेडी है। ऊपर से थोड़ा सा तेल लगाते हैं। तो चिकन की टिक्की बनाने के लिए यहाँ चिकन का घोल अच्छे तरह से बन चुका है। तो चिकन की टिक्की बनाना शुरू करते हैं। थोड़ा सा हाथों में तेल लगाते हैं। तेल लगाने से हाथों में चिकन चिपकेगा नहीं, इसीलिए हाथों में तेल लगाना ज़रूरी है। बहुत आसानी से टिक्की बन जाएगी। आपको कैसी चाहिए टिक्की वैसी आप बनाइए, बड़ी या छोटी। ऐसे हाथों में गोल गोल घुमा के ऐसा प्रेस करेंगे टिक्की को। कितनी आसानी से बन रही है टिक्की।
तो टिक्की बनाने के बाद ब्रेड क्रम्स में हम कोट करेंगे। ब्रेड क्रम्स में कोट करने से बहुत ही क्रंची लगती है ऊपर से टिक्की। दूसरी भी इसी तरह से टिक्की बनाते हैं। ज़्यादा पतली ही नहीं और ज़्यादा जाड़ी ही नहीं, ऐसी ही मीडियम साइज़ की टिक्की बनानी है। तो बाकी के सब टिक्की बनाकर ब्रेड क्रम्स में कोट करेंगे। तो इसी तरह से मैंने यहाँ बाकी के सब टिक्कियाँ बनाकर ब्रेड क्रम्स से कोट कर लिए है। burger बनाने के लिए यहाँ मैंने burger पाव लिया है। ऐसे ही burger बनाने के लिए पाव चाहिए। तो यहाँ मैंने एक पैन में तेल डाला है। तेल में हम टिक्कियाँ डालेंगे। ध्यान में रखिए, तेल ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ टिक्की का आधा भाग ही डुबोना है। शालो फ्राई करना है, डीप फ्राई करना नहीं है टिक्किया को। सिर्फ नीचे वाली बाजू ही डूबनी चाहिए, यहाँ तक ही तेल डालना है। टिक्कियाँ तलने के लिए पाँच छः मिनट लगते हैं। तेल गर्म होने के बाद गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। क्रिस्पी होने तक टिक्किया को फ्राई करना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ज़्यादा सामग्री भी नहीं लगी है। बहुत ही कम समय में और कम सामग्री में chicken burger बनता है। तो टिक्कियाँ भी फ्राई हो चुकी है, टिश्यू पेपर में निकाल लेते हैं। इसी तरह से बाकी के सब टिक्कियाँ फ्राई कर लेते हैं। तो बन पाव के हम दो भाग करेंगे चाकू के सहायता से। तो यहाँ सब पाव कट करके तैयार है। तो पाव को हम सेक लेंगे। जो टिक्कियाँ फ्राई कर ली थी पैन में, उसी पैन में थोड़ा सा तेल बचा था, उसी पैन में हम पाव को सेक लेंगे। थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक को पाव को सेकना है, ज़्यादा नहीं सेकना है। तो यहाँ बन पाव भी सेक कर तैयार है। ऐसे ही पाव को क्रिस्प थोड़ा सा होने तक सेकना है। तो burger बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ नीचे वाला जो पाव का भाग होता है रखा है, ऊपर से हम बहुत सारा मेयोनीज डालेंगे। तो चाकू के सहायता से हम स्प्रेड करेंगे मेयोनीज को। आपको थोड़ा सा ही मेयोनीज पसंद है तो आप थोड़ा सा भी डाल सकते हो। फिर डालेंगे टोमेटो केचप, इसे भी हम स्प्रेड करेंगे और प्याज की स्लाइस रखेंगे दो। स्लाइस के ऊपर हम chicken की टिक्की रखेंगे।
जो दूसरा वाला पाव का आधा भाग होता है, उसके ऊपर हम मेयोनीज लगाएंगे, ऐसे स्प्रेड करेंगे। chicken की टिक्की पर हम टमाटर की स्लाइस रखेंगे, ऊपर हम मेयोनीज लगाएंगे। मेयोनीज की वजह से तो burger अच्छा लगता है। फिर डालेंगे चीज़। चीज़ किसके डालनी है, बहुत सारी चीज़ डालनी है। चीज़ की स्लाइस भी मिलती है, आप चीज़ स्लाइस का भी यूज़ कीजिए। फिर मेयोनीज लगाया हुआ आधा पाव को रखेंगे, ऊपर चीज़ क्यूब किसके डालेंगे। तो तैयार है क्रिस्पी क्रंची chicken burger. आप सभी को और बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा। तो आज मैंने बहुत सिंपल तरीके से chicken burger की रेसिपी आपके साथ शेयर की है। तो क्रंची क्रिस्पी chicken burger आपको कैसा लगा, आप भी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। तो मिलते हैं ऐसे ही नई नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।